Hello friends, welcome to education tutorial. आज मैं आपके सामने टीईटी एग्ज़ाम का सोशल स्टडीज़ का सेक्शन बताने जा रही हूँ। इससे पहले मैं इंग्लिश, साइकोलॉजी और एचपीजीके के सेक्शन को अपलोड कर चुकी हूँ। आप उसको मेरे चैनल पर जाके प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। क्लियर? अदर वीडियोस भी आप देख सकते हैं, आर्टिकल प्रेपोजिशंस या पॉलिटिकल से रिलेटेड आपको वीडियो चाहिए वो भी आप मेरे चैनल पे आपको मिल सकती हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, एशिया का सबसे बड़ा मत्स्य प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये है द्योली बिलासपुर में। क्लियर? नेक्स्ट is NCC की स्थापना कब की गई? तो ये की गई है 1948 में। कुंभ मेला कितने वर्षों के बाद आता है? तो कुंभ मेला 12 वर्षों के बाद आता है। नेक्स्ट वन, गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो गदर पार्टी के संस्थापक थे लाला हरदयाल। नेक्स्ट वन, जैन धर्म के ग्रंथ कल्प सूत्र की रचना किसके द्वारा की गई? तो ये भद्रबाहु के द्वारा की गई। लोकसभा में शून्यकाल कितने समय का होता है? तो ये एक घंटे का होता है शून्यकाल। नेक्स्ट वन, मुर्राह किस पालतू प्राणी की नस्ल है? तो मुर्राह जो है ये भैंस जो होती हैं उनकी एक नस्ल होती है। Clear? Next is Daman and Diu किसकी राजधानी है? तो दमन और दीव की राजधानी है दमन। नेक्स्ट वन, कथकली नृत्य किस प्रांत से संबंधित है? तो ये है केरल से संबंधित। स्वर्णिम चतुर्भुज योजना किस काम से जुड़ी है? तो स्वर्णिम चतुर्भुज योजना जो है ये सड़क निर्माण से संबंधित है। नेक्स्ट वन, भारत का कौन सा नगर सन सिटी के नाम से जाना जाता है? तो जोधपुर जो है उसे सन सिटी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट वन, अष्टाध्यायी की रचना किसके द्वारा की गई? तो ये जो है ये पाणिनि के द्वारा की गई। क्लियर? और यहीं से ही भारत शब्द जो है सबसे पहले लिया गया था। और ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो फ्रेंड्स, ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है ये साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। संस्कृत भाषा में हर्षवर्धन की जीवनी हर्षचरित ये किसके द्वारा लिखी गई? तो ये लिखी गई है बाण भट्ट के द्वारा। स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना कब की थी? तो बताओ आप कब की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना कब की थी? 1873 में। Clear? Next is Mahatma Gandhi दक्षिण अफ्रीका से कब वापस आए थे? तो ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है, बहुत एग्जाम्स में रिपीट होता है। नाइनटीन फिफ्टीन, उन्नीस सौ पंद्रह में जो है महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से वापस आ गए थे। नेक्स्ट वन, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स ये मनाया जाता है ट्वेंटी टू ऑफ मार्च को। भोपाल गैस त्रासदी में कौन सी गैस का रिसाव हुआ था? तो ये आपकी मिथाइल आइसो आइसोसाइनेट जो है इसका रिसाव हुआ था। पद्मावत के लेखक कौन है? मलिक मोहम्मद जायसी। क्लियर। नेक्स्ट है कश्मीर भारत का अंग कब बना? तो ये कश्मीर जो है भारत का अंग बना था 26 अक्टूबर 1947 को। नेक्स्ट वन, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो जुंको ताबे जो थे ये माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला। नेक्स्ट वन, किस वर्ष लोकसभा चुनाव प्रथम बार पूर्णतया ईवीएम के द्वारा करवाए गए? तो ईवीएम के थ्रू जो है ये प्रथम बार करवाए गए थे पूरे तरीके से 2004 में। पिसीकल्चर किससे संबंधित होता है? तो पिसीकल्चर आपका मत्स्य से संबंधित है। विश्व का सबसे ऊंचा हाईएस्ट वाटरफॉल, सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो वर्ल्ड का पूछा जाए तो एंजल, एंजल आएगा, और अगर भारत का पूछा जाए तो जोगिया गरसोप्पा आता है। Clear friends. Next one, Salal जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो सलाल जल विद्युत परियोजना ये हमारी जम्मू और कश्मीर में है। नेक्स्ट वन, सुंदरवन डेल्टा का आकार कैसा है? तो सुंदरवन डेल्टा जो है उसका आकार त्रिभुजाकार है। नेक्स्ट वन, भारत का सबसे छोटा राज्य क्षेत्रफल के अनुसार कौन सा है? तो गोवा आता है। और भारत का मैनचेस्टर किसे कहा गया है या किसे कहा जाता है? तो भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है फ्रेंड्स अहमदाबाद को। ओके, नेक्स्ट वन है हमारे पास, राज्यसभा में कितने सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं? तो राज्यसभा में राष्ट्रपति के द्वारा 12 सदस्य और लोकसभा में अगर पूछा जाए तो केवल दो सदस्य मनोनीत किए जाते हैं। पर अब ये पॉलिसी खत्म हो चुकी है। क्लियर, ये दो सदस्य भी इनके द्वारा अपॉइंट नहीं किए जाते हैं। नेक्स्ट वन, भारत में पिछली बार जनगणना कब हुई थी? 2011 में। भारत में पिछली बार जनगणना 2011 में हुई। किस योजना के अंतर्गत भारत में संविधान सभा बनाई गई थी? तो मंत्रिमंडल मिशन योजना के तहत जो है अंतर्गत भारत में संविधान सभा योजना बनाई गई। नेक्स्ट वन, अमन, ओस और बोकारो सॉरी बोरो किस फसल की किस्में हैं? तो ये चावल की किस्में हैं। क्लियर। नेक्स्ट है, स्वास्थ्य का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में शामिल है? तो ये आपका 21 आर्टिकल में शामिल है। नेक्स्ट वन, कौन सा आंदोलन अगस्त आंदोलन के नाम से जाना जाता है? तो भारत छोड़ो आंदोलन। नेक्स्ट है, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? तो ये थे M S Radhakrishnan. Next one, निम्न में से कौन सा एक्ट वर्नाकुलर एक्ट का पुनरावरण है? तो भारतीय प्रेस एक्ट 1910 जो है ये वर्नाकुलर एक्ट का पुनरावरण है। नेक्स्ट वन, क्रिप्स मिशन को कब नियुक्त किया गया? 1942 में, और इसे महात्मा गांधी के द्वारा पोस्ट डेटेड चेक या उत्तरांकित का चेक भी कहा जाता है। महाराजा रणजीत सिंह राज्य की राजधानी निम्न में से कौन सी थी? तो ये थी लाहौर। नेक्स्ट वन, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? न्यायाधीश H L Dattu. Next one, भारतीय संविधान की किस धारा में यह व्यवस्था की गई है कि भारत का एक चुनाव आयोग होगा? तो ये की गई है फ्रेंड्स आर्टिकल 324 के अंतर्गत कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, भारतीय संविधान है, उसमें ये व्यवस्था किया गया कि भारत का जो है वो एक चुनाव आयोग आयोग जो है वही होगा। क्लियर। नेक्स्ट वन, भारत में सबसे पहले नगर निगम की स्थापना कहाँ की गई? तो मद्रास में की गई। नेक्स्ट वन, भारत में कितने राज्यों में विधान परिषद मौजूद है? तो सात राज्यों में विधान परिषद मौजूद है। भारतीय संविधान में वास्तविक प्रभुसत्ता निम्न में से किसके पास है? तो ये भारतीय लोगों के पास है। नेक्स्ट वन, निम्न में से किस अनुच्छेद को भारतीय संविधान का दिल व आत्मा या हृदय और आत्मा, हार्ट एंड सोल कहा जाता है? तो ये कहा जाता है फ्रेंड्स आर्टिकल थर्टी टू को। नेक्स्ट वन, भारत में सर्वाधिक सोने का उत्पादक राज्य निम्न में से कौन सा है? तो कर्नाटक। नेक्स्ट, धंगर चरवाहा मानसून में निम्न में से कहाँ ठहरता है? तो ये ठहरता है महाराष्ट्र के मध्य पठार में। नेक्स्ट वन, निम्न में से कौन सा बांध जो है महानदी पर बना है? तो हीराकुंड बांध। नेक्स्ट वन, प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर कहाँ पे स्थित है? तो ये है मदुरई में। ओके, मीनाक्षी मंदिर मदुरई में। नेक्स्ट वन, स्नो लाइन है, क्या है स्नो लाइन? वह ऊंचाई जिससे ऊपर बर्फ प्रत्येक स्थान पर स्थायी रूप में स्थित होती है और पूरे वर्ष पिघलती नहीं है। क्लियर। आर्थिक नियोजन की धारणा निम्न में से किस देश से ली गई है? तो ये रशिया से ली गई। नेक्स्ट है, किस पंचवर्षीय योजना को गाडगिल योजना के नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है आपकी तृतीय पंचवर्षीय योजना को, और प्रथम को हैरोड डोमर मॉडल के नाम से जाना जाता है। क्लियर। नेक्स्ट वन, भारत का भविष्य नामक पुस्तक निम्न में से किसने लिखी है? तो ये बिमल जालान ने लिखी है।
भारत के किस व्यक्ति को वर्ष 2014 में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो कैलाश सत्यार्थी को दिया गया। नेक्स्ट वन, भारत में जब दोनों पद, भारत का राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पद एक ही समय में यदि खाली हो जाएं तो उसमें से निम्न में से कौन भारत के राष्ट्रपति के पद पर कार्यरत रहता है? तो कौन रहता है? भारत के मुख्य न्यायाधीश, CJI, clear, chief justice of India. Next one, किस वर्ष भारतीय संसद द्वारा राज्य पुनर्गठन एक्ट पास किया गया? तो ये किया गया था 1956 में, क्लियर। नेक्स्ट वन, पानीपत का दूसरा युद्ध कब हुआ? तो ये 15 नवंबर 1556 को हुआ और दूसरा युद्ध आपका 56 में और तीसरा आपका 61 में हुआ था, क्लियर। और फर्स्ट आपका 26 में हुआ था। कूका आंदोलन किस राज्य से संबंधित है? तो आपको पता है कूका आंदोलन पंजाब राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट वन, प्रीवी पर्स की समाप्ति किस वर्ष हुई थी? तो प्रीवी पर्स जो है इसकी समाप्ति 1971 में हुई। नेक्स्ट वन, समानता का अधिकार कौन से आर्टिकल में दिया गया है? तो आपको पता है समानता का अधिकार आर्टिकल 14 से 18 के बीच में आता है, clear. And last question is, Parashar झील किस जिले में है? तो पराशर झील है आपकी मंडी जिले में, जिसे तैरते टापू वाली झील भी कहा जाता है। और तैरते टापू अवस्थित पूछा जाए तो वो कहा जाता है रिवालसर को। Clear friends, so hope you like the video. Thanks for watching. Do like, share and subscribe. So have a nice time, have a good day.